तो हे गाइस, स्वागत है आपका Medical jankari में। आज इस video में हम बात करेंगे दोस्तों, अगर कोई पर्सन गुटखा खाता है, तंबाकू खाता है और उनका मुंह जल जाता है या फिर मुंह कट जाता है या फिर मुंह में छाले हो जाते हैं तो कैसे उनको ट्रीटमेंट करना चाहिए। अगर आपके पास कोई ऐसा पेशेंट आता है तो उनको आपको क्या दवाइयाँ देनी चाहिए या आपको क्या दवाइयाँ लेनी चाहिए, तो आज के इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे। इस पर हमें दो तीन लोगों के डीएम भी आए थे और कमेंट्स भी आए थे, तो इस video में हम इसी के बारे में कंप्लीटली आपको जानकारी देने वाले हैं। तो video को लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों मैं किसी तंबाकू का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ये गलत चीज़ें हैं और आपको खानी भी नहीं चाहिए। तो लास्ट तक video देखते रहिएगा। video अच्छी लगी तो video को लाइक करें, चैनल पर नहीं हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों कई लोग बहुत ज़्यादा गुटखा खाते हैं जिनकी वजह से उनमें मुँह में बहुत छाले हो जाते हैं। अगर ये छाले या कट जो होते हैं बहुत लंबे समय तक रहें और दवाई खाने के बाद भी ठीक नहीं हो तो आपको किसी बड़े सेंटर जाके अपने माउथ का चेकअप करवाना चाहिए, क्योंकि ये कैंसर के भी सिम्टम्स हो सकते हैं। तो बात कर लेते हैं मेन टॉपिक पे। अगर आपको कोई कभी ऐसा कोई पर्सन मिल जाता है, कोई पेशेंट मिल जाता है तो आपने उसको क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं ट्रीटमेंट के बारे में, इधर उधर की बातें छोड़कर। तो पहले ट्रीटमेंट आपने इसमें लेना है डिस्प्रिन टैबलेट। डिस्प्रिन टैबलेट को डायरेक्टली ओरल नहीं लेना है, इसको घोल कर, क्योंकि डिस्प्रिन टैबलेट जो होती है ज़्यादातर घुल कर ही ली जाती है, तो इसको घोल कर जो होता है माउथ में कुला करना है या फिर माउथ में घुमाते रहना है और फिर अंदर निकलते रहना है। दो बार आप इसका यूज़ करेंगे, क्योंकि ये एक पेन किलर मेडिसिन है, दर्द के लिए यूज़फुल होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स होता है जो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दर्द और सूजन के लिए काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट इसका डिस्प्रिन का मिल जाता है। ओरली यूज़ करने से अच्छा ऐसा है कि आप इसको घोल कर लेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाता है। दूसरी टैबलेट इसमें एंटीबायोटिक्स आप ले सकते हैं, जिसमें आप सिफेक्सिम का यूज़ कर सकते हैं। सिफेक्सिम टैबलेट आती है जो कि एक काफ़ी ज़्यादा एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल होती है। माउथ के अल्सर के साथ साथ ही कई सारे फ़ायदे में काम करती है। पेट का इन्फेक्शन के भी होता है, आपका घाव को भरने में भी मददगार साबित होता है। सपोज के कट गया है या फिर फट गया है तो ये जल्दी से जल्दी आपके घाव को रिकवर करने में मदद करेगा। इसका भी सुबह शाम आपको डोज लेना चाहिए। तीसरी इसमें आपने क्या लेना है, एक आता है कैंडिड माउथ पेंट, जिसमें क्लोट्रिमाजोल एंटीबायोटिक्स होता है जो एक माउथ पेंट की तरह होता है, जिसको आप दो बार सुबह शाम ले सकते हैं। तो इसको आपने क्या करना है, मुंह में डालना है और आराम से जैसे मुंह में घुमाते रहना है जहाँ जहाँ पर आपके छाले हो रहे हैं। और कुछ देर के बाद जैसे ओवरलोड होता है, क्योंकि इसमें मुंह में जो होता है सलाइवा बनना शुरू हो जाता है, यानी थूक बनना स्टार्ट हो जाता है, तो उसको तब तक नहीं फेंकना है जब तक कि आपका ओवरलोड नहीं हो जाता। उसके बाद फेंक ही लीजिएगा और उसके बाद कुल्ला नहीं करना है कुछ देर तक। तो इस प्रकार से आप ये तीनों चीज़ों को आप यूज़ करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट आपको मिल जाएगा। पहली टैबलेट की बात करते हैं डिस्प्रिन, दूसरी आती है सिफेक्सिन जो एक एंटीबायोटिक सुखाने के लिए काम होती है, और तीसरा आता है आपका कैंडिड माउथ पेंट, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं मुंह के छालों के लिए या मुंह में अगर कट हो गया है तो आप इसका यूज़ कर पाएंगे।
नेक्स्ट चीज़ आपने इसमें क्या करनी है, सपोज बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो इसमें आप ब्रूफेन पैरासीटामोल टैबलेट ले सकते हैं, कॉम्बिफ्लैम टैबलेट ले सकते हैं, जो दर्द के लिए काफ़ी ज़बरदस्त होती है। एस ओ एस है, यानी ज़रूरत पड़ने पर आप इसका ले सकते हैं, क्योंकि पहले ही मैंने आपको डिस्प्रिन बता दी जो आपके दर्द को कम करने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। और डिस्प्रिन टैबलेट एक काफ़ी जानी मानी टैबलेट है और ईजिली आपको मेडिकल्स में मिल जाती है। अब साथ में उसको मल्टीविटामिन दे सकते हैं जो उसके रिकवरी करने में मदद करेगा। मल्टीविटामिन से उसको किसी भी प्रकार की कमी नहीं होगी शरीर में, जो आप इसमें दे सकते हैं ईजिली। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, छोटे मोटे ट्रीटमेंट से उसका मुंह का जो कट है वो ठीक हो जाता है। लेकिन अगर बहुत समय से आप दवाई खा खिला रहे हो उसको, लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो रहा, तो उसको आगे सेंटर भेजिएगा, रेफ़र कर लीजिएगा। उसके बाद कैंसर वगैरह का उसका टेस्ट वगैरह हो सकता है, ऐसा कंपलसरी नहीं है, क्योंकि तंबाकू वालों को अक्सर ये चीज़ें होती रहती हैं। तो ये था कुछ दोस्तों गुटखा खाने वालों का ट्रीटमेंट आप कैसे कर सकते हैं। तो ये ट्रीटमेंट आप लेंगे तो काफ़ी अच्छे से आपका ये रिजल्ट जो होगा जल्दी से मिल जाएगा। लोगों के बजट पर डिपेंड करता है। अगर किसी का बजट अच्छा है, कोई ये कहेंगे आपसे बजट ठीक होना चाहिए, चाहे कुछ भी करो आप, तब तो आप उसको हैवी से हैवी एंटीबायोटिक दे सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर वो थोड़ा लापरवाही होता है, सुस्त ऐसा करता है कि भैया ऐसा ना करें, तो उसको सिर्फ डिस्प्रिन के गोली लीजिए, एक कैंडिड माउथ पेंट दे दीजिएगा, दोनों में उसका काम होने स्टार्ट हो जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप इस तरीके से उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुछ टॉपिक है तो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा और डायरेक्टली आप हमें वहाँ पर डीएम कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Okay bye, tata, thank you for watching.